मुझा रूख जो भाई रूख जो जैसे ही बोर्ड का एक्जाम आया हम लोग के दिमाब में बस एक ही चीछ चल रहा है सबस्क्न ही. अगर आपको इसको पता ही नहीं है. तो कोई भी बी कोस्चिन को आप अटेंड हीनि नहीं करा होगी तो आज मैं ऐसी ट्रीक मतारे जारा हूँ आप पूरे सोशन मीडिया किसी बी प्रेटफ़ॉम के देख ले दे नहीं मुर 직ल कर ले जाकेدة गोई भी पाएंगे ही नहीं जी हाँ इस वीडियो में आप ऐसा ट्रिक जानने वाले हैं जो आपने जिद्दगी में कभी आपने इसके बारे में सोचा ही नहीं होगा इस वीडियो को पूरा लास तक देखिए और आपको पूरे पूरा नहीं मैं आपको 50 परियोडिक टेबल आसानी से याद करवा दूंगा इतनी आसानी से कोई आपका सिंबल बस उसमें आपको सिंबल देखना है सिंबल कोई बोलेगा आप उसका एटॉमिक नंबर बोल देंगे बोलने के पहले ही इतना मज़ेदा ट्रिक आज में लेके आ गया हूं रेक्टिविटी सिरीज एन परियोडिक टेबल गा तो इस वीडियो को आपको जम लास तक देखना और समझना की कैसी हो रहा है तो आपको इस रेक्टिविटी सिरीज गोँगा अगर कोई दो इलमिंट्स बोल दिया पोटैसियम बोल दिया इसकेंडियम बोल द पांच से दस सेकेंड लगेंगे उससे जादा नहीं लगेंगे इस रियक्टिवीडी स्रीज के प्रॉब्लम को सॉल्ब करने के लिए सबसे रियक्टिव मेटल कहों सा है और 2020 most easier trick for periodic table जी हां periodic table का इतना मज़दार इतना easy और इतना shortest trick लेके आया हूँ पूरे YouTube पे चान मारिए ऐसा trick आपको कहीं नहीं मिलेगा जी हां यह बहुत ही genuine वीडियो है और आप ऐसा वीडियो अभी आप YouTube पे नहीं देखे होंगे तो पहला वीडियो है इस वीडियो को जाज जाज सेयर किया जी है लेकिन पहले वीडियो को देखे समझ लो और अपने दोस्त को भी भेजना तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते है आज इस मज़दार महा लर्निंग ट्रिक से तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते है औ इस बात को अपने दिमाग से निकाल दो कि ऐसे की से कैसे याद करेंगे इस विडियो के बार आप बूलने की कितनी भी को कर लेंगे लेकिन आप भूल नहीं पाएंगे जी हाँ आप सही सुन रहे हैं तो आज हम इसी पर चर्चा करने वाले इसे याद कैसे करें इतना तो मेरे को हमको भी पता कि सबसे रेक्टिव लीथियम है फिर सबसे कम जो है आपका गोल्ड है इतना तो सबको पता है लेकिन भा इतना जो आपको इतना बड़ा देखने को मिल रहा है इसे आखिर याद कैसे करें तो आज इसमें आप देखेंगे कि हम रेक्टिविटी सिर्यूस को कितनी आसानी से याद करेंगे तो बस आप नीचे देखेंगे कि मैं क्या करनी जारा हूं बात कोई दम ध्यान से सुनना है ली कबा सरका ना मगर अलब मन मगर अलब मनजन कर पीकड को निचन पब है पीकड को निचन पब है कव हर इस पट यह उन्हें नहीं एक शिंटेंज लिखा है समझनी करें मैं आपको समझाओंगा बहुत अच्छे से लिकबा सरका लिकबा सरका ना मगर मनजन कर फीकड को निचन पब है कव हर इस पट आओ तो इसको याद कैसे करेंगे बात तो यह लिकबा सरका एक लड़का है लिकबा सरका एक लड़का है जैसेग holy एक लड़का है उसकी अधर्य गर्युऩार करें exist ये अं पट चैरा के ये इस दात में कुछ भी मानली ते कुछ भी फस गया उसकी माताजी क्या बोलती है लिकबा सर का उस लड़की से बोलती है लिकबा सर का मतलब इस जो चीज फसा है उस चीज को नाम लेके बोलती है लिकबा सर का लिकबा इस चीज का नाम है लिकबा सर का मतलब वहां से निकला तो लिक्वा सरका नहीं बिट नहीं अभी सरका नहीं मगल मंजन कर रहा हो कि मगल मंजन कर क्यों कर रहा हो मंजन इस चीज को निकालने के लिए अगर इस चीज नहीं निकलेगा तो निशन पब हो जाएगा इस चीज को मत समझेगा कि निशन पब कोई बीमारी है इस मांत्रा पर जानेगा बस मैंने ट्रिक बनाया है आपको बहुत अच्छे से मेमोराइज करने के लिए तो इन सारी चीजें पर मत जाएगा भाई तुने कैसे लिखा है उस चीज पर नहीं जानेगा हम लोग को बस याद करना कि आखिर याद कैसे हो जाए उस चीज को ध्यान में रखती हु आभा बोलती है लिख बहुत अननान單 युदि स माग 나왔 झीकना म मगल सी जनला है जी असे लड़क का नाम है जू भिक जैन अवे मतलब ब्रस कर रहा okay MEN 담 कर तो कर्रफी कर आखीरी मंगजन कर क्यों रहा जो चीज फसा है जो चीज उसके दाट में फसा उस चीज को नहीं निकालेगा तो उसको निस पभ हो जागे यह ně्जMore आपको शमजना याद करना है बस ठीक है यहां पर निशन पब अगर उस चीज उस दास से नहीं निकलेगी तो उसे निशन पब हो जाएगा तो उसकी माता जी उसे डाटती क्या है और हमें, आपको शमजना फाल पर देल निशन बेल ला याथ उसे में, बस इस निकल नहीं हो करता है के इस जो अहिए एक पतर हो सब्सक्राएं कि उसक्तास करते तो यहां jugar. बबाब चल्फ मतलब उसको एक तरह से गाली दे देती है ठीक है तो अब इसका मतलब समस्ते है आखिर मैंने इस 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 लिखा किये होगे सो समस्थे हैं हाँ देगे ली मतलब ल आई ली कब ली मतलब लाई ली कब बा ली कबा हो गया सर यस आर सर का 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 सी ये लिख बा सर का का हो गया न न न न न अ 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 निसन पब है मतलब है यो जी य थी पर पीटी परट आउ तो याद करना कैसी है बस मैं इस्ट्री को ले ऐसे एक सेंटेंस मनाया जो सेंटेंस झी а मेरे साथ बुलिए लिकबा सर का नामगल मनजन कर फीकड को निसन पब है को हज इज पट एउ बस साथ में से बोलते रहें नाम निसन पब है को हज इज पट एउ तो इसकी मातर इस से बोलती है लिकबा निकल गया उससे तो बोलता है नहीं अभी तो इसकी माता जी बोल रहा है कि हां अगर तुमने भी अपने दास से नहीं निकाला तो फीकड के जैसा तुम भी नीसन पर्व, मतलब नीसन पर्म बीमारी से गरस्ट होजाओगे तो इस बात को ध्यान में रखती हूए उसकी माता जी इस बात को बोलती है उसके साथ-साथ उसे गाली भी दे देती है क्या बोलती है इसको एक बार सिंबल को देख लिएगा अच्छे से नहीं तो आप कंफ्यूस होजाएंगे विकिस यहां पर लेख रखा हूं तो इसको आपको अच्छे से जब एक बार दो बार पढ़ लेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आज आएगा जी हां तो चलिए लीथियम पोट अच्छ हीड्रोजन कॉपर मकरी मकरी स्टील प्लाटीनम और गोल्ड तो इतनी सारी चीजों हैं कितने हैं वन टू थरी फूर फाइप सीट सेवन एट नाइट नाइट इन तो टूर्टी जो यहां पर इलमेंट्स हैं सो सब से रियक्टिव मेर्टल इस लिथियम जी हां तो को को सी यू को हज एजी ही आउ एउ और को कौन है को है को है किसी यू है तो कितनी आसानी से आप बता दें मतलब यह बस आपको पढ़ना लिख बसरका मगल मंजर का फिपर कुणिसन पब तूरंत पढ़ते ही आपका आंसर आ जाएगा इससे मजदा ट्री एद्दम जिन्यो इतनी अच्छे से बताने जा रहा हूं जिससे नाम लेते ही आपका उसका atomic number बोलने वाले हैं चार sentence देने वाला हूं इससे छोटे-छोटे sentence से बहुत ही मज़दार sentence है इससे बहुत मज़दार है और बहुत जल्दी आपको को याद हो जाएंगे तो चलिए अब देखते हैं periodic table के 40 minutes के अच्छे से याद कैसे आपने बहुत से वीडियो यूटीब पर देखी होगी periodic table पर जी हाँ स्क्रीन पर आगया है क्या होता है सबसे पहले box giving इसमें क्या होगा कि ऐसे बोल देते हैं इसको याद करने का ट्रिक बोल देते हैं हेलीना का रिबन कि शने फारा तो फिर इसमें गैप हो जाता है तो हमको एड करना पड़ता है भाई इसमें टाइम लग जाता है मैं 100% गैरंटी देता हूं इसमें टाइम लग जाता है इसमें आपको पूछ लेगा कोई तो आपको टाइम लग जाएगा लेकिन जो आज मैं ट्रिक बताने जा रहा हूं यह पूरा जैन्विन ट्रिक है पूरे यूट्यूब किसी भी सोसल मीडिया के प्लेटफॉर्म पे आप इसागे सर्च कर लेजे लेकिन ऐसे वीडियो आपको देने वाला हूं और इतना जितना elements मैं यहां पर लेकी आया हूं उतना ही important होता है पूरे एक 118 periodic जितने elements है periodic table में उसमें से इतने ही elements जितने मैं यहां पर आपको बताने जा रहा हूं उतने ही important होते हैं अगर आपने इतना याद कर लिया तो पूरे chemistry के किसी भी problem को अब नीचे अच्छ से लिकल भास रिकाने अभी दात में है मगयल मंजन गर्भी तुम्हें कर रहा हूं । इसकी माताजी बोल रही है उसको कि फीकड को निजन भभ तुम्हें भी हो जाएगा फिर वहां पर उसको कुछ वल्टा सदा बोल लेती है क हौँ से प्रिज़कार परियोडिक टेबल का है अगर आपने इस सेंटेंस को याद कर लिया तो आपको ट्व्पक टैनल स्य याद हो गया ट्रसौंड एलिमेंट से याद अगर इस को याद कर लिया जो चलिए देखते हैं इसमें क्या बोला है टिबाई पनो कावी नागया एक नाम है इतना बड़ा नागया अरे हाँ भाई क्यों नहीं इतना बड़ा नाम है टिबाई पनो कावी नागया बतेई ससोल बतेई ससोल बपकोच ओठ नसा सुनियेगा भाई कुछ नहीं समझ में आ रहा है अरे आएगा कैसी अभी तो मैंने कुछ बताया ही नहीं अब यह तो sentence पढ़ रहा हूँ भाई सुनो मेरी बात क्या है इसमें तीबाई पनो का भी नाम गे एक नाम हो गया इतना सो समझने है बती बती मैं आपको sentence का मतलब समझा नहीं बती मतलब हो गया बताना ठीक है लेकिन इस मैंने बोला है पहले बोल दिया है किसी भी मांत्रा पर नहीं जाना है कमेंट में मांत्रा मत लिखना भाई इसका मैं जो आपके यहां पर मतलब बता रहा हूँ उस sentence को समझने के लिए बता रहा हूँ लेकिन इसका मतलब यह होता नहीं है यह कोई वर्ड नहीं है निरर्थक सब्द है ठेक है बस आपको याद करने का सुद्ध जरिया बता रहा हूँ कि कितनी आसानी से आप याद कर सकते हैं तो देखिए तीबाई पनुका भी नागए कोई नाम नहीं है बट आज नेम यहां पर मैं लिया हूँ बतेरी ससूल बापा कच ओठ नसा देखिए एक लड़की है जो बताती है ससूल से उसका जो बाप है मतलब उनके जो पिताजी है एक लड़की अपने पिताजी से बोलती है ससूल से मतलब बहुत तेजी से बोलती है कि ओठ का कुछ नसा करते हैं अपने पपाज जैसे बोलती है कि उट का नसा करने के लिए इस sentence का यही मतलब मैंने बताया जिससे आपको नसा ओठ कच कुछ ठेक है तो इतनी आसानी से आपको याद हो गया भाई लेकिन कुछ अभी तो समझ में ना या sentence तो समझ में आ गया अखिर कैसे याद होगा इसमें ह आती है कि बपा कच ओठ नसा बपा कच ओठ नसा चलिए कुछ ओठ का नसा करते हैं लाइक वाइन बेर सिगरेट कुछ भी जिसमें ओठ रगता ओके सो इतना तो संटेंस हो गया आप इरे है क्या सुनिएगा पी पी मतलब पी आई समझ में आगा ठाई ठेड यहां अरे हां भाई तो आगीर एक यहां बाई क्या लिखा है बाई मतलब बाई अब देखिए यहां पर सेवियस सी बोड़ बाले हैं जिनको वन ठू को दो नहीं बोलते है टॉन्टीव को जांते ही नहीं है तो आप इसको देख लिए क्योंकि मैं इस वीडियो मैं बस टॉन्टीव नहीं बलकि मैं 22 लेकर आई हूं taking 21 लेकर तो ऐसे बताऊंगा तो अगर आपको confusion हो रहा है तो जो मैं बोलूँगा 22 तेस्ट उसको आप देख लिए इंगलिस में क्या बोलते हैं कोई problem नहीं होनी चाहिए हाँ सुच लिए अब दिखें टी बाई टी मतलब टाइटेनियम बाई मतलब 22 22 क्या हो इससे पता चलिए कि titanium का atomic nr 22 है क्या है干 militar nr 22 है क्या है titanium P by titanium 22 titanium 22 हो गयी अच्छी बात है अब ढूगए अब पर पर मतलब पượngई होता है यहां पी ए फ और होरा चाहिए यहां पर होरान ऑफ रहना चाहिए और फ्लूरीन तेल बहुत है ठीतिक नम्बर प्थ एक जैय कि पेश्चा पीछे पहुंद भीघार कर्adura पर हो improved आप्पाइं और आप है उसकी बाद ड़ाएं यहां हो का का यहां सल्ए मतलब आपब इस काव ना मतलब अरे कुछ नहीं बाबा ना मतलब यन ए यन ए हो गया हो गया हो गया है और कुछ हाए कि आ हम अन्स गया है ठीक है गया है इसका मतलब आ सोडियम के अटामिक नमबर 11 अब दिखे वह वह मतलब वांधियम वी वनेडियम का क्या है वी वी का तेई तेई सब्सक्राइब 23 कितना सान है भाई सेंटेंज देखा लिग दिया सब्सूल सब्सक्राइब इस इसका हिंदी आपको पता है को को के बोलते हैं सब्सक्राइब तो इस सारे चीज तो पता है उसी के जरीय में ट्रिक बना है बहुत ही मसदा ट्रिक है बहुत आसानी से याद होगा सब्सक्राइब शूल मतलब सूलय सलफर। हो गया आप दि rabbits सोलट अंट नहीं ही लिखिएगे agree नापके हम C लिखेंगे तो कहीं ऐसे रहेगा को कहीं क को सी भी बोलेंगे बोलूँगा मैं और कहीं क भी बोलूँगा ओके आपको ध्यान रहें का छो का छो छो मनद छो मतलब कारबन का क्या होता है तो यहता सिक्स अब दिए ओ ओ ओ मतला ओ और किया ओ ओ ओ ओ खो ठो जो आठ एठ ओको का इड अन अन नगा इंत्रयों सामतर साथ तो साथ तो साथ अब देखिए क्या आगे मेरे पास Titanium, Fluorine, Candium, Sodium, Vanadium, Sulphor, Boron, Carbon, Oxygen, Nitrogen तो अब देखिए इसके टॉमिंग नमबर क्या 22, 9, 21, 23, 16, 5687 तो देखिए कितनी आसानी से एक छोटे से से सेंटेंस से मैंने 10 10 इलमेंट्स याद कर लिए कीतनी आसानी जो चली एक बहर और रिवार्स करते हैं तिबाइ फणोखवीनायया इस नेम तिबाइ फणोखवीनायया बतेई ससोल बतेई बहुत अग्रसा से बताती है कि बबाश कछ़ ओठ नसा चली ये पपा कुछ ऊठ नसा करते हैं क्या बात है तिभाइ फनो काभी नागया बतिए स्वोल बपा कच ओनागया ब ticket नसा थीउट नसा रिधु ए स्वोल कुछ ओनागया बतिए से स्वोल पाकी बतांई Samag sunrise क्या है ताइटनीय घ्लोरिययम स्वोल अथा किया है विल्गार को यह अठलीयम स्वोल जोच्फ्वों जो थी नहीं नहीं है अरे हां भाई okay so हमने 10 elements से याद कर लिया तो भी मत जाहिए 1,2,3 से मत याद कर लिया sentence बैठ रहा है okay so अब चलिए next sentence देखते हैं इसी के जरी okay so next sentence लेते हैं ऐसा यह कुछ बहुत अच्छा हो भी sentence अब भी second वाले को समझते हैं जी हाँ उसी तरह है लेकिन उससे थोड़ा हटके है जी हाँ हटके है अब इसमें क्या लिखा गया है निदस्मगबार रबसैती जर्चाली कुंती जनती सर उडती गोबती गेबती कुस्ताई पपतर मैंने बोला है मात्रा पे नहीं जाने का लां कितनी बार बोलूं आप मांत्रा पे मस जायाएगा स्कमेंट में नहीं आना चाहिए कि मांत्रा भाई तुने लाया humility कियुंब्हा आपको मांत्रा पे नहीं जाना concept पे जाना है कैसे याद करें इस यह आपको चीज यह आपको दिमाग में याद रहना चाहिएगी याद कैसे करें ना की मांत्रा भाई ऐसे कैसे होगा वहाँ पे आपने बहुत सी वीडियो में देखा होगा बोलते हैं सब बेटा मांगे कार स्कुटर बाप राजी तो वहाँ पे उस sentence तो बन जाता मानते हैं लेकिन जो मैं ट्रीक लाया हूँ इस पे बनाने में बहुत ठाइम लगा है जितना मैं इस sentence बोल रहा हूँ उसको आप चार से पांच बार अगर पढ़ लेंगे तो याद हो जाएगा जिन्दगी भर के लिए जो कभी नहीं भूलेगा जो कभी नहीं भूलेगा बोल रहा हूँ इस sentence जो मैं लिख रहा हूँ आप एक copy में note करते चलिए तो इसमें क्या है नीदस मगबार रबसैती जरचाली कुंती कुंती अब उस कुंती को नहीं समझेगा यहां पर मैंने कुंती लिख यहां पर नीदस मगबार रबसैती एक आदमी का नाम है एक कभी नहीं उनका भान है एक आदमी का नाम है एक आदमी का नाम है नीदस मगबार रबसेंती भाई इतना बड़ा नाम होता है अरे हाँ इस वाक्य में है इस वाक्य में इसका नाम है एक आदमी का ओके इतना तो समझ में आगे, आपने बोल दिया नाम है, चलीए, माल लेते हैं, तो आगे क्या बोला। जरचाली , चलते-चलते ओ बोलता है, .. काउंटी , सरौंटी, मतलब ये काउंटी कोई कि एक वस्टू क्या है कि यह कोई एक थेंग्स तो उस चीज के बारे हैं बात करता है कि चलते चलते और आदमी बोल रहा है कि कौन थी मतलब कोई थेंग्स कोई थेंग्स जनती मतलब जो जनता का समू है जो जनता का समू है जनता का समू सर उड़ती तो जनता का जो समू है अब ऐसा फेक रहा है ऐसा मतलब उड़ रहे हैं सब सर अड़ती जब हम लोग चलते हैं तो सर अड़ने लगा मतलब उनकी कहने का तात्त पर यह है कि जो इस समय जनता इतना जादा फेक रही है कि उनको चल परने में भी परिसानी हो रही है उनका सर टकरा जारा है आगे कि आपना जैसा जैसे जो बत्ती होती है जो जो जानते ही होंगे मूह में बत्ती या वो बत्ती होती है ताखे में जब रखी रहती है तो पपद्र हो जाती है बतलब एकदम रखते रखे खराब हो जाती है एकद आदमियों के गुरुप में ही अपने ही गुरुप में लड़ बिड़ जा रहे हैं इस चीज को ध्यान में रखते हुए सेंटेंस को बनाया गया होगी सब देखें नीदस मगबार रबसेंटी इस नेम अफ पॉसन का नाम है जो चलते चलते बोल रहा है कि जो कोई एक चीज जैसे एक चीज हवा में उड़ती है उसी प्रकार आदमी भी उड़ने लगी है जो मैं बता रहा हूँ इस सेंटेंस को याद करने के लिए आपको इस मतलब को मैं बत बार रहा हूँ कि आप सेंटेंस बोले ना बार बार बोल रहा हूँ आपको ध्यान देना है तो इस चीज को कहीं फैलाएगा नहीं इसको आपको पूरे यूटिब सोशल मेडिया पर फैला देना है जी हां कि सब को पता चले इस वन से फोर्टी तक टेबल लिखने का इतना आपता तरीका आ गया है अब देगे जनती सर अडती जनती सर उन रही है जब नीची हम चलेंगी तो जैसकी जैसे 32 होती गए 32 उत अधाखे में रखी रहती है तो पपदर हो जाती है उसी पर काल अब इतना तो जान दिया है आपने बोल दिया कि यसका मतलब तो समझ इसका तो नी मेंस क्या होगा एन नी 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 दस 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 मतलब दस नी दस क्या होगा नी का नी का एक्टॉमिक नंबर दस होगा है मग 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 बार बार मतलब बार रहे है बोले तो 12 12 होगी रब सैंती रब आर बी रुबेडियम होगी सेंती सेंतीस मतलब 37 37 30 30 होगी अब यह जर चालीہ जर honesty मतलब झूर्डह झाल झालीक ऐसे गोटवर को आंटी क्यू क्यू मतलब स्षीयू C U Q Q मतलब C U 29 29 29 29 29 जन 3 जन 3 जन 3 जन जन मतलब Z N G-N J-N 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 T-T-T-E-S T-T-E-S कितना अच्छा आच्छा कॉनसेट समझे गा T-E-N J-N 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 T-E-N T-E-S T-E-S सर S-R सर 8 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 38 38 38 38 गई बती गेग जी इज़रमेनियां गेग बती 2222 तो 32 एस लगा तो ठेक है 32 ऑब ये कोस्ताई को को मिज सी यो कबाल्ड क्या है 27 2727 इस वांत्राओं पे आपको नहीं जाना है यह बहुत विशे सूचिना आपको दीजा रही है सब्सक्राइब पद्र पद्र मतलब पंद्र पंद्र है अब देखिए कितने अस्ट्रों सब्सक्राइब अब देखिए अनी टेन हो गया सब्सक्राइब देखिए अब इसी को मैंने एक सिंटेंस में कनवर्ट किया है कितनी आसानी से याद हो गया अरे भाई पहले क्यों नहीं बूला अब इसको बरौर पढ़ते हैं नीदस मगबार रब सेंटी एक आदमी नीदस मगबार रब सेंटी यसी पढ़ते रिएगा नीदस मगबार रब सेंटी जरचाली जरचाली नीदस मगबार रब सेंटी जरचाली जरचारी कुआ उन्ती, कुआ उन्ती, मतलब इतिंक्स कुआ उन्ती, जनती सर अडती, जनती जनता अडती, सर अडती, जनती सर अडती, सर अडती, गे बत्ती, जब रोस नहीं पढ़ते, गे बत्ती, कोस्ताई, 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 गे बत्ती, कोस्ताई, कोस्ताई, पपद है खराब पपद है तो कितना आसान था हम ने बहुत अच्छे से देख लिया समझ लिया जान लिया ओके सो यह था सेकेंड अभी थर्ड फोर्थ तो चीज वागी आप उसको देख लीजी तो देखेंगे इस वीडियो को मज़ा हम याद करती करती महार लेर्निंग ट्रीक के थर्ड स्टेप पर आ गए हैं जी यहां बोले तो फोर्ड से स्टेप पर आ गया है विकेस हम लोग पहली याद कर चुके रेक्टिविटी सरी एक बड़ाव सुनना है लिकबा सरकार नाम अगेल मंजर करो फी कड़को निशन पगए कव हल्केस पड़ाओ आज आई इधर पहुत हो गया कितना बोलोगी अब देखें भाई पेरियोडिक टेबल का तब से स्पेलिंग गलत है ही है बस समस्त आपको कॉंसेट समझाते हैं बोल दिया है मांत्रा पे नहीं जाने का अर्थ जो बता रहा हूं उसका सुद्ध अर्थ वह है नहीं क्यूंकि हमको कॉंसेट इस अर्थ को इसलिए में बता रहा हूं विकेस आप उस चीज को अच्छे से ग्रैप्स या इस तो सो अप चैनगे देखते हैं क्या है गाईकती गय मैं क्या क्यम चाष्ट इस सर्च electrons इत जो शिब्सथ औरती गाएस जो निएस जो आज क्या उनों बीचा लिती हर फीदो समझियेगा गा एकती साथ यह मूणी सिर्फ एकती असतैती से चाओती से चाओती बर्पैती कल सत्र कल सत्र क उन spun Прав के जिसने बीचा लिती हर फीदो सो अब इसका मतलब समझते गाह एक्त्री का मतलब गाने की जो चमता है गाने की चमता हस तैती हसने की चमता से तैती तेज बोलनी की चमता बर बार बर किसी बात को प्रजिंट करने की चमता कल सत्र स्कुल एक साथ मिलकर कौव उन्निसो प्रकार से उन्निसो प्रकार से बीचो बीच हमारे हिदो हिर्दय में रहनी चाहिए या इसका मतलब निकाला गया है इसके जरीर गाने की सत्री गाने की समता हसने की समता तेज बोलने की समता बारबर अपनी बातों को अपनी सुद्ध बातों को प्रेजंट करने के लिए अपनी अंदर की अच्छी बातों को प्रेजंट करने के लिए सारी ये कलाएं जो हैं अंदर एक सरा उन्निसो सब मिलकर बीचो बीच हमारे हिर्दय में होनी चाहिए बस इसका यही मतलब है ओके सुब देखते हैं आखिर एक क्या बोलता है गा मतलब क्या हो गया जी का हो गया आकि मांत्रा ए गा एकती मतलब एकतीस गैलियम एकतीस हो गया घी ठीखें अब दीखर अस आस है को हैं असेनी होता है ज़ी ऐसी इसलिक में हो गया की सबस्assizing सबस्क्राइक हो गया थीस तैंपी इसलिटी में तद्टी कर फहन्तों हो गया मैं एसलिप Cherry सबस्सक्राइब कैं इसलिटी के विवल इसलिटकर में टार्विये एसलिया कर ला में तो दिदी तु मुण कि बिए आर है बर मतलब बियार 25 हो गहां 35 हो गहां 35 अब ये कल कल मतलब होगा है C L color color, I have said C color color, C color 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 सब्सक्राइब एक सब्सक्राइब होता है आपको सब्सक्राइब बहुत सब्सक्राइब इस फोर नहीं बोला जाता है इसे फोर गांच अपकर ली ली इल आई ली इती मतल़ तीन है 3 is 3 अब यह है अब हर मतलब क्या होग है है ए सब्सक्राइब हे मतलब क्यों है वर यह है है ही मिलियम हम दो मतलब दो ही लियंग को अब देखें एक वल दिए 31 एस ए ऐस थर्टी टो इस थर्टी कर्द सो ठर्टी 3 असी 382 ब या 35 CL 17 K 19 BE 4 LI 3 H1 HE 2 अब देखे एक बार और इसे पढ़ते हैं गाह एक तरी गाने की चमता अस एक तरी हजने की समता से चोटी से चोटी तेज कहने की समता या बोलने की बर पैती बर बर प्रेजेंट करने की चमता कल सत्र एक साथ सारी कला मिल के का 19 हमारे हिर्दा में सबसे बड़ी 1900 के प्रकार से 1915 से 20 हमारे हिर्दा में वास करें तो इस सेंटेंस का मतलब यही था और इसे आप दो तीन-चार बार बोली तब ही जाकर आपको इस कॉनसेप्ट को इस मतलब इस सेंटेंस को अच्छे से याद कर पाएंगे क्योंकि जो सेंटेंस आपको बता रहा हूं बहुत ही इंपोर्डिट है जी हां जो चीज बोल रहूंड बहुत ही इंपोर्डिट इसे आपको सो दो तीन बार आप चार से पांच बार में आपको गैरंटी देता हूं याद हो जाएगा उतना लगा सेंटेस नहीं सो अब देखें तीन चीज हमने देख लिए तीन स्टेप हम पेरियोडिक टेबल तक पहुच चुकी हैं मतलब हमने तीस स्याद कर लिए जी हां पे तीस हैं याद कर लिए भर हाइड सब्प्राइजिंग कि हमने तीन सेंटेन्स में उस और लक्त याद करने के लिए चौथे पर चलती है चौथा लेखती है मतलब फूर्ट सेंटेस्ट या लास्ट सेंटेस्ट उसके बाद हम देखेंगे कुछ अशे कॉंसेप्ट इसके बाद आपको पेरियोडिक टीबल का एक और मज़ेदार इससे पूरा हटकी ट्रिक दूंगा अगर इन सारे जितना भी ट्रिक दिया हूं जो ट्रिक आपको पसंद है कमेंट करके ज़रूर बताईएगा तो आप देखें इस में क्या बोल रहा है सिछाव अल्तेर सजा एक ही जिसाव इससा एक ही कर चावी ऐसे आपको तीन चार बर पढ़ना सिछाव इससा कौची एक कर चावी जो आपको टीन इसको पढ़ते हैं करते झार शेञा लिद सीचो ᛅल थेर ससएकी, सस एककी कर चववी नहीं अठाई मन पची पीस अभी कर छंती अर अठाई है यह उन्ता लिए इसका मतलब समस्त है सचाई की मसीन आपको पता ही होगा सचाई की मसीन जा मतलबающ हम चाल तेर उसमें तेर टामा जाता है तो देरे-देरे दोग-दोग करके चलती है, पानी देने के लिए ऐसे चलती है, फिर कदर कर चौबी, कर चौबी नहीं था, इतना बार मैं प्रयास कर रहा हूं, उसको इंजन चलाने के लिए, इतना बार-बार उसको चला रहा हूं, बड़, मन पल्ची, मन जो है न, एकदम बंद हो जा रहा हूं, मतलब मन ही चल जा रहा हूं, मन नहीं कर रहा हूं, इतना उसको स्टार्ट कर रहा हूं, हो ही नहीं है, मेरा तो मन कैसे कर लिए भाई, सिंपल सी फंड़ा है, अगर बार-बार किसी काम को करो गया, आपको मन नहीं लग गया, तो बस यहां पर काम सेप्स बता रहा हूं, इसका मतलब भी नहीं है कितनी बार बोलूं, मन पच्ची हो गया है, मेरी जो चबी है, मेरी जो परचाई है, ओ भी साय परसाद ही हो गई है, इदर उदर घूम करके ऐसे चलो ओ, ऐसे चलो परसान हो गई है, करच्षती, मिरे सीन ही फट रहा है, मतलब इतना इतना चला रहा हूँ पट यार स्थार्ट ही नहीं हो रही यह सीने ही पढ़ने लगे इतना मतलब उसके कहने का तात्य पर है सो कर अर अठा यह अब मैं 18-19 बार नहीं प्रयास करूंगा सीरे चलोगा यही आज स्टुडेंट भी हम सब करते हैं एक बार नहीं हुआ दूसरी बार करते हैं दूसरी बार नहीं हुआ तिसरी बार करते हैं तिसरी बार नहीं तो भाई अब नहीं होगा जाने दो भाई इसको मत ऐसे बोलना इतना जो ट्रिक बोला हूं न ऐसे मत करना भाई मेरी से नहीं होगा अरे क्यान नहीं होगा रैसा क्या है इसमें encourage जो एक linha का sentence दस तोड़ा Ilmts आपको याद हो जारे एक sentence ऐं तो याद नहीं होगा कैसी बात है याद कैसी बोल सकती हो तो आपको इतना बढ़ियां से मैं एक concept बता दिया, इसको याद कैसे करना है, तब ना याद होगा, तब कभी याद होगा, तो आपको याद करना ही करना है, ओके, इतना होगा, अब तो हमने सीख लिया सब कुछ इसमें, तो अब इसको देख लेते हैं, अखिर अब एक क्या अब देखें, इसमें था C4, C4 अले 13, ससा 21 कर चो भी, इसका मतलब तो आपने सब जान लिया, आप समझते हैं क्या है, C4, C मतलब क्या होगा, Si, 4 मतलब होगा, 4 मतलब 14, Si जो है, इसका atomic number 14 है, El, El मतलब aluminium, El, El का 13, 13, इसका क्यों होगा, 13, अब देखें, सस 21, 19, सस, एसस, सस, होगा, सस, इहां पर देखें, Sc होगा, stop, SK, SC, इसका क्यों होगा, 21, 21, 21, 24 होगे, अब देखें, कर चल वी, कर, कर, यहां पर मैं के आर भी लिख सकता हूं बढ़ यहां पर क्या नहीं लिखूंगा क्या रहेगा मैंने बोल दिया है कहीं के कहीं आर हो जाएगा सी आर ओके सी आर मतलब चौवी चौवी मतलब 24 भूले तो 24 अब दिखी 24 नी अठाई नी अठाई एकदम इतनी परियास किया हूं तब भी जो है ना एकदम मेरा मन ही पच्च हो गया है अब दिखी 24 नी नी का क्या होगा एन आई 28 28 अब यह मन पच्च मन मन का मन मागनीज होता है नोट मागनेजिया नीजी होता ही है मागनीज है पच्ची 25 25 25 25 इस 25 25 फी च्वी पड़ी है तो यहां पर देख सकते हैं यहां पर मैं के आर लिखूंगा यहां पर देख सकते हैं इसका होता है इसका होता 49 49 49 39 बोलते हैं तो देखें कितनी आसानी से हमने बस एक सेंटेंस यादी किया एक सेंटेंस मैंने बोला उससे अब 10 एलमेंट्स तो मैंने 4 सेंटेंस आपको दिया और आपनी 40 एलमेंट्स बहुत ही आसानी से याद कर लिए जी हां तो इसको आप देख लिए और अच्छे सेंटेंस को लिख लिए और तीन-चार बार प्रैक्टिस किजिए उसके बाद एक्जाम के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट है बहुत माइन ही रखती है क्या था इसमें था ली लीकबा सर का लिकबा सर का ना मग अल मन जन कर फी कड़ को नी सन पब है को हज इस पट यू तो इस व आप रेक्टिटी स्रीज देखने को पा रहे हैं यह बहुत इंपोर्टेंट है इसलिए बार बार बोल रहा हूं कि इसको आपको बहुत अच्छे याद करना है लीकबा सर का नाम अगयल मंजर कर फी कड़ को नी सन पब है को हज इस पट आउ तो इस चीज को से आपको देखने को मिल रहा है एक अब्यूजमेंट मतलब है अब्यूज किया गया है ऑई मॉम ठेक है उनकी मॉम के द्वारा अब्यूस किया गया है बोलती है उस लड़के से लिखबा मतलब एक कोई चीज फस गया है लिखबा is a thing which is stuck in your teeth or something तो अपने teeth में फस गया है तो लिखबा करती है सरका तो लड़का बोलता है नहीं अभी तो ही अभी मैं मंजर कर रहा हूं तो बोलती है कि फीकड को मतलब एक लड़का फीकड उसको निशन पब हो गया है फीक चीज को आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना होगा ओकी तो एक और ट्रिक आपको देखता हूं बहुत ही मज़दा ट्रीक है जो 19 से इलमेंट से 19 से 18 इलमेंट्स आप अच्छे से उससे आप याद कर सकते हैं तो चलिए उससे भी देख लेते हैं वही लास्ट है इसके आप परियोडिक टेबल का आधा से आधा याद कर ही लिए होगे 20,21,22,23 ऐसे ही हो कि इसमें कोई ऐसा है नहीं कि सीधे मैंने बोलूंगा और वहां पे 19 बोल रहा हूं तो उसके साथ पोटेसियम बोलूंगा तो का उन्नी बोल दूंगा तो सीधे पोटेसियम का के 19 हो गया कका सस्तियू कर मन फेको नी कुजन गागे असे बर कर इसको यह बराप पढ़ते हैं कका सस्तियू कर मन को फेको नी कुजन गागे असे बर कर क इसको अब तीन चार पर बैट किसेगा कि यू कर सी आर कर सी आर ओके मन मन एम एन मन फेको एफ ए को सी यू फेको नी कू कू मिन सी यू कू जन जड एन जन गा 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 जी गा फिर जी गे अस एस आस से नहीं जो होता है सी हो गया फिर बर बी आर कर यहां से मैंने कि यहां पे क्रिप्टन होगा क्रिप्टन कि इतना होता इसका इसका 36 होता है और की का आपका 19 होता है जाए देखिए काका ससतिव करमन फेको नी कूजन गागे अस से बरकर क्रिप्टन तक एक लाइंग में आपने याद करते हैं तो इसका कोई यूज है नहीं लेकिन आपको याद करना है तो यहां से यूज करते हैं तो configuration में जो पार्ट आपको बहुत ही प्रॉब्लम करता है उसका भी एक महा ट्रीक है जी हां electronic configuration में जो आपको बहुत प्रॉब्लम होती है उसको 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 इस चीज को लिखने में जो परिसान ही होती है उसको आज दूर करने बाला हूं कि हमको तो याद है नहीं 1s2, 2s2, 2p6, 3s2 तो यह तो याद है नहीं इसे कैसे करें इसे कैसे करें तो इसका भी एक महाट देखे तो क्या आप क्या जानते हैं सिंपल सी बात है हम क्या जानते हैं ऐसे लिखते हैं 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p6, 3d10 ऐसे करके लिखते हैं फिर ऐसे करते हैं तो उसको बहुत ताइम ले लेता है यह बहुत ताइम कंज्यूमिंग होगे इस वर्मिट को ना यूज करके इसकी मैं बहुत अच्छे से एक वीडियो बनाके यूटीब पर अबलोट किया हूँ तो आप लिंक भी मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में वहां से जाके देख सकते हैं नहीं तो आप यहां पर देख पा रहे हूं कार्ड में कार्ड से जाक आप कभी नहीं भूलेंगे तो चलिए देख लेते हैं क्योंकि बहुत ही इंपोर्टेंट है यह भी कॉन्फिगरेशन करते समय तो मैंने एक चीज आपको नहीं बताया था जो इस वीडियो में बताने बाला हूँ तो उसको देखे इसकूल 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 पब्ल और इसकूल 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 आपको यूज़ी गरना है किसे स्कूल इसकूल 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 इन फिर एक और स 2 एगा PS, PPS, DPS, DPS, FDPS क्या लें कि School, School, Public, School, Public, School, Public, School, Delhi, Public, School, Delhi, Public, School, Foreign, Delhi, Public, School इसमें इसमें 2 रहता है फिर यहां पर 1-2-3-4-5 यहां लाकर 6 कर दिए यहां से 2-3-4-5 पर एक आशी क्सो बद करके यहां पर 2-6, 2-6-2-10-2-10-2-14-10-2-6 G खोलिक-दय। इस्कूल, स्कूल, पब्लिक-धक बृटी, इसका मैं एक configuration करके बताता हूं, इसका एक Г स्रीक है जो configuration का आपको अगर आप ऐसी नहीं कहना देख KLM का जो configuration होता है KLM configuration is too long या too long बहुत ही तो हमने भी पढ़ा an a क्या होता है sodium होता है इसका configuration करते है 1s2, 2s2, 2s2, 2p6, 6, 14 हो गया 3s1, school, school, public school इस पर 1 ही रहेगा विकेज यहां पर 6, 4, 10, 11 हो गया अब देखिए इसी को हमको KLM में convert करना है LMN पर configuration तो ESPDF में configuration है ESPDF configuration मुझे इसी को KLM में करना है तो उसमें हम जानते है होता है 2, 8, 8, 2 मुझे इस चीज को नहीं follow करना है बहुत ही बढ़ा होता है इसकी वीडियो भी मैं बना की YouTube पर upload किया हूँ आप description में लिंक पा जाएंगे वहां से जाके अच्छे से समझ लिए मैं आपर short trick दे रहा हूँ यहां पर वहां learning trick की short trick है एक S first energy second energy and third energy समझ मैं कुछ energy किसकी energy जादा होती उस energy hunts rule प्रिंसपल सारा चीज YouTube पर upload है मेरे जाके चैनल पर search कर लिए सब चीज मिल जाएगा तो आप वहां से जाके अच्छे से उस वीडियो को बहुत अच्छे से देख सकते हैं यहां पर इस चीज को नहीं बताया था तो यहां पर इस चीज को मैं आपर क्लियर करना हूं सो समझेगा तो पहला इसको इस PDF से PDF से सीधे के लिए कैसे करती है इस यहां पर आप जानेंगे सब देखिए first energy को add कर देखते हैं एक ही है first energy लिख देते है है two second में देखिए two two मतवर second में कितना है six and two कितना होगा eight eight कॉमा आप देखिए three में क्या one है तो easy हो गया आपका KLA में configuration two eight one जी हाँ two eight one अगर नहीं believe हो रहा तो मैं आपको 19 करकर potassium कर करके दिखा देता हूं आपको उससे पूरा अच्छे से concept clear हो जाएगा खिर है क्या तो यहां पर potassium कर ले लेती है कि यह जो होता है 19 कि potassium का वुदत क्या होगा one is two school school public school public school school public school okay इतना हो गया अब देखिए क्या मैं यहां पर करूंगा school है one is two two is two two P six three is two three P six अब देखिए इतना होगा six four ten here six four ten यह यहां दस दस भी हो चाहिए तहाँ पर मैं one कर दूँगा तो 19 हो जाएगा हो जाएगा ना क्यों नहीं होगा बाई 16 four ten 19 हो जाए अब यहां पर 19 हो आरहा है कोई बात नहीं अब इस ही को मुझे क्यल्यमे करना जी हाँ नहीं आप देख्ully फीग सिंपल सी बात है कोई फंडन नहीं है अब देखें पहला में है वॅन में कितना है ट्व है च्थों है दुसरे में 20-30 विर 낮 एट और दॉसरे में 20 Ο..? 12 इसकेडम्य च्तों कितना है एड है ने तो प्वोर्ड दूम्नुल तो इस ते क्या पता चलता हैं अगर मुझे स्पीडियक मा आता है तो क्यालेम में भी क्यालेंगी तोछ फिय कर लेंगे क्यों कर लेंगे को प्रास पे इसकूल पर two कर दो पर यह स्कूल उसकूल इसकूल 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 पर two पबिक यहां पर six इसको फिल कर दो six to six a school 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 public school public school public school दोनों फिल कर दो एक two और six इस दोनों फिल हो गया इसकूल पर one रहा है तुस्पे one दे दो simple सी बात वही चीज आगया बस ऊपर चले गया तो यही था बहुत अच्छे अच्छे concept थे जो chemistry इसलिके chapter से related थे जो आपके एक्जाम के लिए बहुत important है क्योंकि एक concept इस सब जो था Chemistry का था जितना भी मैंने यूज किया तो आपको summary देते हैं एक short summary जो बहुत important है क्या क्या हमने पड़ा पहला तो होगया reactivity series जी हाँ पहले reactivity series फिर periodic table periodic table trick था इसका कि भी मैंने trick दिया आपको बहुत अच्छा trick था उसको आप बहुत ध्यान से देखिएगा क्योंकि यह बहुत important यह भी important है लेकिन इससे important है इसको आपको जानद जरूरी है तो फिर तीसरा मैंने आपको दिया आपको आपको बहुत अच्छे से देखिए जो इन तीनों के बारे में जाना चाहिए क्योंकि reactivity series बहुत important है यह बहुत important है इस चीज को आपको बहुत अच्छे से देखना होगा बहुत अच्छे समझना होगा और जो मैं बताया हूँ periodic table का इसको आप देख लिजेगा चाहर बार sentence यूज कीजिएगा उसके बाद periodic table पर आपका concept 100% clear हो जाएगा अब फिर अब इस पीडिया जो अभी बात किया हूँ तो इसका मैं वीडियो अप्लोड कर दिया हूँ चैनल पर चानल पर देख लिजे नहीं तो आप draft में भी देख सकते हैं उपर card में भी देख और आपके साथ तो इस वीडियो को जादे सेयर करें क्योंकि इस वीडियो को हर एक उस बंदे के पहुंचना चाहिए इस इस वीडियो को इंड करते हैं बाई बाई टेक केर एंड सी यू सुन मिलते हैं अगले वीडियो में